आदाब, नमस्कार, नमस्कारम। दूरदर्शन यादगिरी के हिंदी प्रोग्राम Chameli की इस नई प्रस्तुति में मैं आपकी होस्ट पूनम गोलेछा तहे दिल से आपका स्वागत करती हूँ। आज सुबह से मेरे गले में थोड़ी सी खराश हो रही है, अ, थोड़ा सा पानी पी लेते हैं। क्या ये पानी स्वच्छ, सुरक्षित और अ, पीने लायक है? क्या ये सवाल कभी हमने अपने आप से पूछा है? जो पानी हमारे नल में आता है, जो हमारे घर में म्युनिसिपैलिटी द्वारा सप्लाई होता है, हमारे बोरवेल में जो पानी है, क्या वो पीने लायक है? क्या वो स्वच्छ है? हम वो पानी अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हर जगह इस्तेमाल करते हैं। हमारे घर में कोई गेस्ट आ जाए, हम किसी के यहाँ जाए, हमारा बच्चा रोए, हमारे गले में खराश हो, पानी हमारी ज़िंदगी का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। बट वो कितना स्वच्छ है, कितना सुरक्षित है, ये हमें नहीं पता और शायद ये सवाल हम पूछते भी नहीं हैं। ये पानी कहाँ से आता है, पानी हमें किस तरह से इस्तेमाल करना चाहिए, ये सारे प्रश्नों का जवाब एक इंसान ने जब पूछा, उनके मन में जब ये बात आई कि ये पानी हम कहाँ से लेकर आते हैं, क्या ये पानी मेरे माता-पिता द्वारा पीने लायक है, बच्चों द्वारा इस्तेमाल करने लायक है, जब उनके मन में ये सवाल आया, उन्होंने ये अपनी ज़िंदगी का एक मकसद बना लिया, एक आंदोलन बना लिया कि पानी से जुड़ी हर एक प्रश्न को मैं बूझने की कोशिश करूंगी, उसे जवाब देने की मैं कोशिश करूंगी। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं एक water वॉरियर, जिन्होंने पानी के प्रति अपना ये जो प्रेम है एक मिशन बना लिया है। अ, तेलंगाना के जितने भी स्टेप वेल्स का रेस्टोरेशन है, जो बंसीलाल पेट से उनकी जर्नी की शुरुआत हुई थी, उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। अ, आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं एक आर्किटेक्ट, एक डिज़ाइनर, जो जिन्होंने पानी के प्रति अपना जो डिज़ाइन है उसे इंटीग्रेट करके आज तेलंगाना के स्टेप वेल्स की शक्ल ही बदल दी। आज हम स्वागत करते हैं Kalpana Ramesh जी का। आपका बहुत बहुत स्वागत है दूरदर्शन यादगिरी के स्टूडियोज़ में। Welcome ma'am.
Thank you Poonam, thank you so much.
Congratulations. Bansilal Pet को लेकर काफ़ी ना कि तेलंगाना में बल्कि पूरे देश में ऐसी एक लहर दौड़ गई है कि स्टेप वेल्स की जो आपने काया ही पलट दी, उसको एक बहुत ही खूबसूरत सा आपने चेहरा दिया है। अ, इसकी शुरुआत कैसे हुई इस जर्नी की, पानी के प्रति जो आपका प्रेम है, कंजर्वेशन है, रेस्टोरेशन है, इस जर्नी की शुरुआत कैसे हुई?
मैं इतना बता सकती हूँ कि अम, मैं water वॉरियर नहीं थी <coughs> पंद्रह साल पहले। जितना आज, आज का पैशन है to work towards water conservation, वो पैशन पंद्रह साल पहले तो I was a designer, I was running a design studio for interior and furniture design, बस उसी में लगे हुए थे। एंड um, दो दो सौ से ज़्यादा रेसिडेंसेस मैंने किया, different typology of buildings, corporate हो या फार्मा हाउसेस हो, डिफरेंट टाइप ऑफ बिल्डिंग्स भी किया। बट उसमें पानी का जितना मान्यता है, जितना इम्पोर्टेंस है, वो मुझे पता नहीं था, is what I should say. Everyone say save water and we have to conserve water. ये हमारी uh, माँ ने भी बहुत हमको सिखाया कि किसी कोई भी चीज़ हम वेस्ट ना करें, उसको बहुत you know conserve करना चाहिए, स्पेशली नेचुरल रिसोर्सेज या कोई झाड़ है, प्लांट है, everything should be conserved and taken care of. ये हमने सिखाया बहुत, मतलब।
जी।
But when it came to design and design practice, architecture मैंने पढ़, you know मेरी पढ़ाई थी, but I moved into interior design because I loved interiors. So even in that journey, almost twenty three years का जर्नी है, उसमें भी मुझे ये नहीं लगा। तो पहली बार हम यूएस uh, से वापस आए, इसके पहले हम बैंगलोर में रहते थे, and once we got married हम US, we were there for almost eight years.
जी।
उसके बाद दो साल सिंगापुर में, फिर इंडिया आना हुआ।
जी।
सो इंस्टेड ऑफ बैंगलोर हम लोग सेटल uh, हुए हैदराबाद में because of my husband's job. पहली बार मैं देख रही थी कि टैंकर हम लोग ले रहे हैं पानी के लिए, मतलब Your borewell का पानी नहीं एंड म्यूनिसिपल का भी इतना पानी नहीं आ रहा है, and we are dependent on tanker.
ओह!
हमारा तब ड्रीम था कि हम जब यूएस से वापस आए तो we have both our parents together, our kids together. So हम लोग आठ जन थे हमारे घर में, और उनका जो न्यूट्रिशन है, कैसा पानी है, all this was important to me.
Ji.
So ये टैंकर का पानी ऑलमोस्ट छः महीने से ज़्यादा टैंकर के पानी से ही uh, मतलब ज़िंदगी चलता था तब। This I am talking in about two thousand. तो मुझे लगा कि ये पानी कैसा क्वालिटी है, किसी कि, किसी से भी पूछो तो टैंकर से पानी आता है बस, उसमें कोई कौन उसको टेस्ट करेगा।
<laughs> आगे का प्रश्न कोई नहीं पूछना चाहता।
हाँ, तो मैंने टेस्ट किया ये पानी, बहुत आ, आ, थोड़े very difficult results I saw, मतलब आ, उसमें ई कोलाई भी था जो इतना बड़ा पोल्यूटेंट है, एंड ड्रिंकिंग water जो म्यूनसिपल water से आता है उसमें वेरिंग लेवल्स ऑफ क्लोरीन, कभी क्लोरीन इतना ज़्यादा है कि वो uh, मतलब you can't feed that kind of chlorine to your body.
ओह!
So कौन सा पानी अच्छा है? So this Slowly started getting into my mind कि पहले घर में कितने टाइप का पानी आता है। That's the first time in the history of things मैं देख रही थी कि कितना टाइप का पानी से हम लोग जुड़ते हैं रोज। सो, टैंकर का पानी, ground water, municipal water, rain water और वेस्ट water भी एक रिसोर्स है जो आप मतलब you can recycle and reuse.
Ji.
So there are about five types of water and हर एक पानी हम लोग कितना लीटर्स चाहिए हाँ for one person, like a family of four needs 500 liters, uh, uh, you know, of water daily. तो how much use करते हैं? तो मुझे लगा why are we buying tankers simply because we don't manage water correctly, we don't manage water properly because हम लोग उसको अंडरस्टैंड करने का ज़रूरत भी नहीं समझते हैं एंड उस वो कोई मतलब it doesn't hold a value for us because हम जब टैप खोलते हैं ना तो पानी हमको मिल जाता है।
We take it for granted.
अगर टैप में पानी नहीं है ना तो आप टैंकर बुला लिया, तो इससे आगे मतलब हमको क्यों चाहिए और क्या इन्वेस्टिगेशन चाहिए? And we are so busy with our life that we don't see that this precious resource मतलब जनरेट नहीं कर सकते हम और हम यूज़ करते ही जा रहे हैं।
Hmm.
आप लोग को क्या मालूम है कि India is the largest extractor of ground water in the world.
Oh,
इसका मतलब है हम इंडियंस को सबसे ज़्यादा water कंजर्वेशन की बहुत ज़रूरत है।
ज़रूरत है। True.
And it is not a duty. अब रोज आप मेनी पीपल आस्क मी, हम रेन water हार्वेस्टिंग करेंगे तो हमारा बेनिफिट होगा कि बाजू वाले का बेनिफिट होगा? This is a question you should not even ask, क्योंकि आप रोज ग्राउंड से पानी लेते हो, every day you use ground water, then it becomes a duty. कोई चॉइस नहीं है आपका कि कंजर्व करे या ना करे, क्योंकि आपके बच्चों के लिए आप जो आपने जो घर बनाया, आपका पूरा लाइफ का सेविंग्स है, अगर उसमें पानी नहीं है तो आपके बच्चे कैसे रहेंगे उसमें?
True.
And water is a resource that can erase. अभी जो 50 फीट में पानी था इन 1970s इन हैदराबाद, आज 2000 फीट में है, 1800 फीट में है पानी। इसका मतलब क्या है? Our aquifers are getting empty, we are going deeper and deeper for water. सब लेते जा रहे हैं और कोई डालने वाला है ही नहीं, पूछने वाला। मतलब government has a lot of mandates कि आप ये करो, रेन water हार्वेस्टिंग करो। Who is doing it and who is implementing it correctly? Not that you have, uh, you know, 1 lakh liters potential in your rooftop, but आप करते हो एक 5000 लीटर का रेन water हार्वेस्टिंग पिट, ऐसा नहीं। 1 लाख लीटर के लिए क्या करना चाहिए आपको? You take the water every time it rains, आप एक मिनिमम सा एक filter, you can buy a minimum you know inline filter, उसको फिर you take the water in directly into your sump. आपको नया सम्प बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। और सम्प से जो ओवरफ्लो है उसको आप आपके बोरवेल से जुड़िए, बस। इतना सा नहीं कर सकते हम लोग, इतना पैसा खर्च करते हैं हमारे बिल्डिंग्स में। And every time we think rain water harvesting, मतलब इसको करना है कि नहीं करना है, खाली एक अथॉरिटी से सिग्नेचर चाहिए बिल्डिंग इमारत बनाने के लिए, फिर उसके बाद तो इस इस तरफ देखते ही नहीं है। तो
एक्चुअली नो, कोई एनालाइज नहीं करना चाहता कि इसका बेनिफिट क्या है, और शायद कोई बताने वाला भी नहीं है कि इसका, इस, इसके करने से हमारा भी फ़ायदा है, बाजू वाले का भी फ़ायदा है, और बेसिकली जहाँ से आप पानी ले रहे हैं उस ग्राउंड का भी फ़ायदा है आपके लिए, आपकी फ्यूचर जनरेशन्स के लिए। क्योंकि आपने बहुत सही बताया कि पहले हम 40-50 फीट में पानी निकाल लेते थे, अब 1500-2000 फीट तक हमें जाना पड़ रहा है।
हम्म, हम्म,
तो हम अपने रिसोर्सेज पे कितना प्रेशर डाल रहे हैं। तो शायद ये सवाल किसी ने पूछा नहीं है, या शायद इतना, इतनी जागरूकता नहीं है आज की पब्लिक में। तो आपने भी एक, अ, अपना एनजीओ स्टार्ट किया है जहाँ पे आप ना केवल लोगों को ये एडवाइस देते हैं या फिर आप लोगों को जागरूक कराते हैं, बल्कि I think आप एक एंड टू एंड सॉल्यूशन भी देते हैं। I think that is very important because, uh, शायद इंफॉर्मेशन तो काफ़ी गूगल पे भी मिल जाता है आपको, नेट पे भी मिल जाता है, पर जब आप उसका रियल लाइफ एग्जाम्पल देखते हैं, शायद कोई आपको पूरी हैंड होल्डिंग करके वो सारी टेक्निक समझाए या फिर वो इम्प्लीमेंट करवाए, I think that is when people will start seeing merit.
हाँ, हम्म,
तो हाँ, मुझे अपने इस प्रोजेक्ट के बारे में भी बताइए।
Absolutely, हाँ।
I think आपने एक एनजीओ स्टार्ट किया है, आपने अपनी खुद की एक कंपनी स्टार्ट करी है जहाँ पे आप
हाँ, जो अ, हमारे घर में पहले my challenge to myself as a designer was कि I should not buy tankers in this house, how I should do this. तो हमने जब घर बनाया तो उसके पहले तो बहुत कम्युनिटीज़ में रहे हुए and lot of people understand, but कोई मतलब they are not doing it on a war footing, मतलब एक्शन नहीं कर रहा है।
ट्रू,
सब लोग समझ रहे हैं कि हाँ ये करना चाहिए, लेकिन कोई कर नहीं रहा है। Then I thought I should do it, we should do it in our own house first and we should solve.
true,
अगर हम टैंकर के बिना रह सकते हैं तो एक एग्जाम्पल बन सकता है सब लोग के लिए। तो हमने बनाया और आज आई कैन प्राउडली से बारह साल हुआ है, हमने एक टैंकर भी नहीं लिया है। हमारे घर में शादी हुआ है, so many gathering, so many times I used to cross my fingers की टैंकर ना ले, हमने नहीं लिया है।
Fantastic,
Because we built a large twenty five thousand litres का एक सम्प बनाया, वो एक water बैंक की तरह काम आया। पूरे कोविड में हंड्रेड होम्स की कम्युनिटी में मैंने I had you know put a message in our community group की आप लोग को कोई किसी को पानी चाहिए, अगर टैंकर वाला को अंदर नहीं आप अलाउ कर सकते हैं तो you can reach out to us, क्योंकि हमारे घर में rain water, we drink rain water.
wow, <laughs> Oh
Rain water अगर आप स्टोर कर सकते हैं and if you don't allow sunlight in it, only UV filter से आपको बीस हज़ार लीटर चाहिए पूरे साल के लिए for a family of four. आप इतना सब सम बना सकते हैं, तो you can use this rain water as your drinking water. आज तो हम रिवर से पानी लाते हैं हर सिटी में क्योंकि पानी का शॉर्टेज है, तो obviously government has no choice, they will bring water.
True,
But ये कितना सस्टेनेबल है? हमारे पास इतना रेन water आता है, उसको हम यूज़ क्यों नहीं करें? So starting my journey from Being responsible in my own house पहले, फिर वो एग्जाम्पल से मैं कन्विंस हुई कि भाई अगर if we can manage water in our own house, and then we worked on the community. पूरे जो हंड्रेड यूनिट का कम्युनिटी है इन गच्चीबौली, हम लोग uh, सात साल हुए हैं एक भी टैंकर नहीं लिए हैं, and it's a very tanker prone area.
Okay. Oh,
इसका मतलब है कि हम आज कुछ एफर्ट्स करेंगे तो आगे वाले के लिए, मतलब इन फ्यूचर जनरेशन्स के लिए, we will keep enough water. You can not erase all the water and give them a very sad world.
true.
कितना मतलब think of our own children. I keep telling, ठीक है आप सोसाइटी के बारे में मत सोचिए और सिटी के बारे में भी मत सोचिए, आपके बच्चों के बारे में सोचिए।
True.
अगर आप एक घर बना रहे हो, can you make it sustainable, can you make it work? So every drop matter. So ये जब बात मेरे समझ में आया, फिर मैंने अपने प्रोजेक्ट्स में उसको इंटीग्रेट करना शुरू किया। First time in my office I was talking to clients about rain water harvesting. तो I started introducing this subject. हमारा पूरा ऑफिस डिज़ाइन ऑफिस से water कंजर्वेशन स्टूडियो हो गया है आज, <laughs> because architects and urban planners who work with us now are working towards water.
Oh, wow. <laughs>
ये इतना इम्पॉर्टेंट चीज़ है। 2016 गच्चीबावली जो एक एरिया है हैदराबाद में, almost we had a drought kind of situation.
Mm-hmm.
मतलब every three days all the apartments and surrounding homes they were buying tankers and rationing water.
Oh,
मतलब तीन दिन में एक बार ही पानी मिलेगा और इतना ही पानी दे सकते हैं।
oh my God.
It they were rationing water because tanker prices also went very high and there was a drop in municipal connection and groundwater almost went dry.
True.
So a situation में भी हमारे कम्युनिटी और हमने कोई टैंकर नहीं लिया। That was a big eye opener for me. अगर मैं किसी चीज़ के लिए काम करूँगी तो ये पानी कंजर्वेशन के लिए ही काम करूँगी, क्योंकि अगर एक ड्राउट जैसा सिचुएशन में भी हम लोग बच सकते हैं if we have done good efforts.
Fantastic.
तो इसको मैंने बहुत uh, मतलब I started working towards it. NGO जो सही, मतलब सही is a good word, so Society for Advancement of Human Endeavour, this is I am only a, a part of that core team. So uh, Vivek, uh, my husband, uh, Vivek Verma, Ekta Verma. So we are five friends. We, uh, you know, they started this NGO and health, education, सारे जो सेक्टर्स में NGO काम करते हैं और TEDx Hyderabad का भी उसमें मतलब the NGO runs that event, the city event also.
Okay.
तो हमने uh, वो NGO से जुड़ा. I started leading initiatives for water. Because वो एक टेडेक्स सलोन इवेंट में वन डे इम्पैक्टिंग इवेंट था। हम, मुझे आज भी याद है, हम लोग Gandipet lake which was almost dry in 2016, वो ड्राई लेक बेड पे बैठ के हम लोग डिस्कस कर रहे थे पानी के बारे में।
Mm-hmm.
तो तब मैं खाली ऑडियंस थी, तो मैं मैं my eyes were going around कि दी You know the Gandipet lake used to give water to the entire city at one point of time.
True.
और आज हम बैठे हैं एक ड्राई लेक बेड में, मतलब हम कहाँ जा रहे हैं सिटी के हिसाब से। That's when I started thinking that कि not just in communities and my own client and network, I should take steps to do whatever I can as an individual. City-wide approach में काम करना and um, चाहिए because um, and I need to understand what is city and water. First time I went to a lot of uh, water board offices. I started working, talking to the GMs. I started talking to even the, uh, you know, few people in the water board, understanding कि rain water harvesting क्या है, कहाँ से आता है, कृष्णा रिवर या गोदावरी रिवर से. So I understood that we have traveled for water. 19, um, you know, uh, uh, 20s में uh, उस्मान सागर, हिमायत सागर बनाया गया था. That is about 30 kilometers from uh, Hyderabad.
True.
Then 1970s we went to the Manjira project. So आज भी हम मंजीरा water बोलते हैं, that is because it comes from Manjira river. वहाँ एक प्रोजेक्ट बनाया गया. So that was not enough. Again in uh, we moved to Nagarjuna Sagar, which is about 120 kilometers. Then, uh, you know, in 2014 and 12, we moved to Godavari and Krishna rivers, which is 200 kilometers. मतलब 0 kilometer से 30 kilometers, 70 kilometers, 120, 200. फिर मैंने पूछा अभी इसके बाद कहाँ जाएंगे? इसके बाद है आ, समुद्र, मतलब sea, that is 600 kilometers from here. वहाँ से पानी लाना, डीसैलिनेशन प्लांट्स करना कितना मुश्किल है.
Oh my.
वो नहीं आ, न,
मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर पे इतना प्रेशर है, मतलब सिटी पे इतना प्रेशर है, जबकि सॉल्यूशन हमारे पास है।
या
You know Hindi में जैसे बोलते हैं बगल बगल में छोरा शहर में ढिंडोरा, तो आपके पास सॉल्यूशन यहाँ पे है जो अपने छोटे लेवल पे भी अगर आप इम्प्लीमेंट करोगे तो वो एक एंटायर इकोसिस्टम बन जाएगा जिससे आप इंफ्रास्ट्रक्चर पे प्रेशर नहीं डालोगे।
exactly, हाँ हाँ, absolutely absolutely
तो जिस तरह से हमारी बात हो रही थी, and it's very counter intuitive कि हमारे पास रेन water का इतना पोटेंशियल है, एंड एक टाइम पे पुराने ज़माने में हमारा एग्रीकल्चर, हमारे पानी के नीड्स, सब कुछ रेन water पे मैनेज हो जाता था।
absolutely absolutely absolutely,
आज जैसे जैसे सिटीज़ एक्सपैंड हो रही हैं, I think rain water को हम बहुत इंपॉर्टेंस शायद नहीं देते। हमें लगता है कि ठीक है रेन water है, but that is causing that is causing urban flooding.
आज भी नहीं देते हैं। हाँ
Imagine पानी है बट वो कहीं और यूज़ हो रहा है, मतलब उसका वो हम वेस्ट कर रहे हैं।
हाँ,
उसे कंस्ट्रक्टिवली अगर आप यूज़ करो तो कितना पोटेंशियल है उसमें।
एब्सोल्युटली। सो एवरी सिटी में आप देखोगे समर्स में ड्राउट और मानसून्स में अभी Chennai is going through flooding.
या
So every two years में फ्लडिंग होता है सिटीज़ में। मतलब इसका मतलब क्या है, ड्राउट भी होता है और फ्लडिंग भी होता है। इसका मतलब ये है सिंपली that हम लोग मैनेज नहीं कर पा रहे पानी को।
मैनेज नहीं कर पा रहे। Very true,
There is enough water from rain water for the entire population to just live with rain water. हमको कोई और पानी की ज़रूरत भी नहीं है।
very true,
इतना we are blessed with to get this kind of rainfall, specially in our own city of Hyderabad.
true,
Why we are not doing anything about it is a question each individual should ask. ये खाली घरों में नहीं, होटल्स, हॉस्पिटल्स, इंस्टीट्यूशंस, You know large educational institutions, corporate houses, malls, everything, every commercial building, all of them should take up rainwater harvesting and become zero discharge.
true,
मतलब जितना रेन water गिरता है उसको एक ड्रॉप भी आप ड्रेन में ना फेंके, because in our house we drink rain water. मतलब इन थाउजेंड स्क्वायर फीट का रूफ टॉप में अगर आपको वन लाख वन लाख लीटर्स तक पानी एक साल में आपको मिल सकता है, that means if you drink it, even if you put one rupee for a litre, एक लाख रुपए आप ऐसे ही ड्रेन में फेंक रहे हो every year. I mean this is, I think this is a better way of telling it that please conserve.
It's criminal. <laughs>
It is not because हम क्यों आजकल वेल्स या लेक्स में इतना ध्यान क्यों नहीं देते हैं? Because we have become a very tap and tanker cultured society, क्योंकि हमको Source से कुछ लेना देना ही नहीं है।
Yeah.
लेकिन आपको क्या मालूम है कि आपके घर के पास जो लेक्स हैं, जो स्टेपवेल्स या जो भी गार्बेज में पड़े हुए हैं, हम लोग खुद फेंकते हैं उसमें गार्बेज, राइट? सो जो पड़े हुए हैं, whenever there is monsoon, because of the garbage it becomes black water and that gets into our borewells, and 60% of borewell water is what we drink today. तो आप देख लीजिए कि कंटामिनेशन किस चीज का हो रहा है, कैसे हो रहा है।
Oh my. Actually, these statistics are very scary because आप जो बोल रहे हो, it is all interconnected.
Absolutely.
मतलब स्टेपवेल्स के रेस्टोरेशन पे आते हैं, I think आपने बहुत एक uh, मतलब एक एक लहर सी दौड़ा दी है, ना कि तेलंगाना में बल्कि I think पूरे कंट्री में। बंसीलाल पेट का जो stepwell as a pioneer project जो आपने किया है उस पे आते हैं। बट ये जो आपने एक सर्कल बताया है, जो हमारी ऑडियंस आज सुन रही है, ये सुन के हमें कहीं ना कहीं थोड़ा सा डर लगना चाहिए कि हम आसपास जो गार्बेज फेंकते हैं, फिर रेन water आता है, वही हमारे ग्राउंड water में सीप होता है और वही हम यूज़ करते हैं। तो इससे अच्छा आप ऐसा कोई एक बहुत ही छोटी सी तकनीक है जिससे जिसके थ्रू आप अच्छा पानी you know nature को वापस रिस्टोर करके हमारे ही कंजम्पशन के लिए हम इसे यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं बंसीलाल पेट के जो स्टेपवेल के रेस्टोरेशन के बारे में है। मतलब उसकी शक्ल पहले क्या थी और आपने उसे क्या बना दिया। I think ये काफ़ी एक कमेंडेबल काम किया है आपने और आपकी टीम ने। पहले हमें ये बताइए कि आपको ये स्टेपवेल रेस्टोरेशन का आइडिया कैसे आया, इसके चैलेंजेस और इस पे हम आगे बात करेंगे, बट इसका आइडिया कैसे आया stepwell restoration? I think it is another technique of water you know recharge.
Recharge again, it's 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 a medium to recharge.
या
तो um, uh, वैसे Bansilalpet is eleventh stepwell we are restoring in the city. It is not the first stepwell, but बाकी के जो वेल्स हैं it is not as huge and doesn't have this kind of architectural detail नहीं है, बट ये uh, इसके पहले हम दस वेल्स रेस्टोर कर चुके हैं, only because it can hold huge amount of rain water, जैसे एक लार्ज बकेट जैसा है एंड ये ऑलरेडी रेडीमेड स्ट्रक्चर्स हैं, आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है, बस उसकी मरम्मत करना है और उसको गार्बेज निकाल के उसको साफ सुथरा रखना है।
oh Okay. Okay. Right.
Then you make it rain ready बोलते हैं, मतलब गुड फॉर रेनफॉल, बिकॉज जो ये स्ट्रक्चर्स जब बनाए गए थे they are very connected to underground streams और एक्विफर्स। और पुराने ट्रेडिशनल सिस्टम्स जिसमें स्टेपवेल्स बनाए गए थे इतना इंटेलिजेंटली बनाए गए थे कि कहाँ पे वो स्ट्रॉन्ग स्ट्रीम है वही वेल खोदा गया।
अच्छा।
तो हमको मतलब आज का टेक्नोलॉजी नहीं था इतने सौ साल पहले या हज़ार साल पहले, उन्होंने कैसे किया?
Wow!
It just amazes us every time. आज का इसरो और any other maps, if we align with this location of step wells, they are the strongest stream points and they are connected to a locality. मतलब वो कम्युनिटी के को पानी देने का एक सोर्स था। So while um, you know doing rainwater harvesting, जैसे I'm I'm from Hyderabad, so if you know Hyderabad, Kondapur, Kokapet, there are different areas, Gachibowli.
Yeah.
So यहाँ पे हमने uh, काफ़ी uh, wells uh, uh, किया only because it aligns with rainwater harvesting. And also six years back I was part of Hyderabad Design Forum. That is a, a group of about uh, 12 architects under uh, architect Yashwant Ramurthy sir. So HDF does other work, but stepwell restoration, uh, restoration नहीं था, but stepwell documentation, मतलब uh, ये सर जब एक साइट विजिट कर रहे थे उनको एक बड़ा स्टेपवेल दिखा इन you know Andole मंडल, तो वहाँ पे uh, उन्होंने देख के uh, सोचा कि अरे ऐसा स्ट्रक्चर्स कभी कोई किसी ने बात भी नहीं किया, कभी रिकॉर्ड नहीं किया, हमको डॉक्यूमेंट करना चाहिए।
<laughs> True.
Then we all 12 people became part of the team voluntarily. So I, I was part of the team.
Okay.
I told sir ki I will go and hunt these wells for you. Kahan hai district mein?
Oh!
We had only a list of 33 wells uh, ASI had given us. I mean the state archaeology had given us.
Okay.
But I have personally walked in and out of more than 400 step wells today. And Her step well में जब गई थी पूरा गार्बेज में, कचरे कूड़े में, and nobody cares for them.
Wow!
And such some are beautiful in terms of architecture, history.
Oh my!
Some almost every well had water, पानी के साथ इतना garbage. So it was very distressing. I mean, these journeys though, the travel was beautiful, connecting with people was nice, finding wells was very, very intriguing, but finding them in such a bad shape, it stayed in my memory.
True, true, true.
तो मैंने मतलब I started talking to the group, can we do something? Then uh, sir told me, you're already working towards water conservation. It will be a good thing if you take up conservation works as a NGO or as a um, enterprise. तो मैंने इसलिए लिया स्टेपवेल रेस्टोरेशंस पे मैंने इसलिए फोकस किया क्योंकि जो हम रिकॉर्ड कर रहे थे, अगर मैं एक साल के बाद वो वेल वापस गई तो उसके ऊपर बिल्डिंग बन जाता था। There used to be a hospital और hotel.
Oh,
How many old city में पुराने वेल्स हमारे जो आज नहीं हैं, and even in the city थोड़े प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ में भी, how do you protect them? Then I thought ऐसा नहीं चलेगा। You know, more than 600 stepwells है पूरा तेलंगाना में, more than 600. This is for a fact. अगर हाँ, yeah, we know the locations of 480 stepwells today, but I'm sure we didn't com- cover most districts also.
documented.
There is clearly more than 600 such stepwells.
Wow.
मतलब गुजरात और राजस्थान के जैसे इतना आर्किटेक्चरली प्रोमिनेंट नहीं होंगे, but functionally they're very, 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 they serve the purpose, and we are in the Deccan Plateau, so it is very important, and आज भी मतलब, uh, it's relevant to us in today's life.
Yeah, yeah, yeah. They serve the purpose, right? So
So I thought this stepwell restoration and water conservation, uh, rainwater harvesting and that.
fantastic.
But as an NGO, I was able to achieve some things, but as an NGO, we are dependent on other agencies to do our work.
Yeah.
And, uh, that is not happening right. And some people, uh, they say they are good in research and that, come and work with us on water body restoration, but उसमें कुछ fail होता है ये. तो the 10 years of engagement as an NGO, as a design studio, मुझे बहुत बातें मतलब समझ में आया, गैप समझ में आए कि अगर एक वेल कचरे कूड़े में है उसको क्या करना चाहिए। पहली what is the first thing you do, approach कैसे करना चाहिए, उसके लिए लेटर्स ऑफ परमिशन कैसे लेना चाहिए, and how to approach the government that we want to do this step well. उसके बाद उसका, uh, फंडिंग कैसे रेज करना है, how do you raise funds, and because sometimes government may be part, sometimes you have to raise your own funds. So I learned a lot of things in this journey, and also fund raise करने के बाद फिर क्या, somebody has to do the whole job. So we need conservation architects. If it is a heritage structure, we need water experts, we need hydrogeologists, we need to understand the whole ecosystem.
Ecosystem. Yeah.
तो वेल का पानी मतलब वो खाली वेल का पानी नहीं होता है, वो पानी जुड़ा हुआ है एक 200 बोरवेल्स के साथ या ग्राउंड water के साथ। So it is restoring a ecosystem. ये मेरी समझ में आ गई थी तब तक। We had done like a lot of work towards it. So we have made even a well and, uh, done a rain garden around it. एक जो 150 meters का स्ट्रेच था कोंडापुर में, 6 फीट तक पूरा गार्बेज में पड़ा था।
Oh. Oh my God.
उसको मतलब so many, it took us 6 months continuously working with the sanitation team in the government, continuously cleaning up. और बीच में वेल है, वो ब्रोकन वेल था, वो फिर कोविड में it was, and, uh, uh, most of the authority said यहाँ पे एक रोड बन रहा है तो आप उसको मतलब रेस्टोर क्यों करना चाह रहे हैं यार, यहाँ तो रोड बन जाएगा।
अच्छा. Oh, yo.
मैंने बोला है आप पहले let me open it up, because not only that stretch had a road next to it, वो पूरे रोड स्लोप था ये साइट में, So all the water naturally in those days they made wells in places की बहुत स्लोप से पानी वेल को नेचुरली ड्रेन होता था।
Okay.
आज क्या कर चुके हैं हम लोग, बिल्डिंग्स बना चुके हैं, या लेक्स हैं या वेल्स हैं, जब एनक्रोच कर लेते हैं उसका जो लैंड होता है, उसका जो एक्सटेंडेड एरिया होता है, what we called wetlands, when all this is erased, what you have is just a pond.
Oh. Yeah.
And natural drainage जब नहीं होता है, फ्लडिंग ही होगा और क्या होगा।
पर आपने एक बहुत पर्टिनेंट पॉइंट uh, बोला है regarding you know the the strategic location of these step wells, because they have to then drain into the high stream और जहाँ पे ग्राउंड water में वो रिप्लेनिश होने का। सो, हमारे जो एंसेस्टर्स uh, थे जिन्होंने ये बनाया है, कितना they were so technologically advanced और probably they had more common sense, you they had more common sense to you know put strategically place those uh, step wells.
Common sense.
You know, I think uh, we should come back and discuss more on this because I also want to understand ki why Bansilal Pet as has, you know, come into uh, limelight so much. And not just restoration, I think you have also done something to, uh, you know, conserve and sustain the entire project in itself. I think that is also very commendable. Uh, इसी बात पे एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, कहीं मत जाइएगा। बंसीलाल पेट को रिस्टोर करने में, उसको कंजर्व करने में और आज उसकी जो दशा है, आज उसकी जो खूबसूरती की हर जगह तारीफ हो रही है, उसके बारे में बात करने के लिए हम Kalpana Ramesh जी से बात कर रहे हैं दूरदर्शन यादगिरी के स्टूडियो में। कहीं मत जाइएगा, हम अभी वापस आते हैं थोड़ा सा पानी पीकर। दूरदर्शन यादगिरी के हिंदी प्रोग्राम Chameli की इस प्रस्तुति में आज हम बात कर रहे हैं एक water वॉरियर से, she is a design architect Kalpana Ramesh ji से, जिन्होंने पानी को लेकर, स्टेपवेल्स के रेस्टोरेशन को लेकर, ग्राउंड water को रिचार्ज करने की ये जो जंग उन्होंने जारी की है, जो उन्होंने एक एनजीओ के द्वारा अपने रेन water प्रोजेक्ट के द्वारा जो उन्होंने एक कंपनी एस्टैब्लिश करी है, एक एंड टू एंड सोल्यूशन वो हमें प्रोवाइड करना चाह रहे हैं। पर उनकी ये जर्नी की शुरुआत हुई एक प्रश्न से, एक सवाल से और एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट से कि मुझे टैंकर नहीं चाहिए, अब मैं इस इस दुविधा से या इस प्रॉब्लम से जूझने के लिए क्या करूं। ये उनकी ज़िंदगी का एक मिशन बन गया जो आज ट्रांसलेट हो रहा है एक पूरे तेलंगाना स्टेट में, पूरे नेशन में, जहां पर अ, मैं आपको बहुत बधाई देना चाहती हूँ कि हमारे जो प्रधानमंत्री जी हैं नरेंद्र मोदी, अ, उनका जो कार्यक्रम था मन की बात, उसमें आपका एक स्पेशल मेंशन हुआ है कि आपने जो रेस्टोरेशन का काम किया है। विमेंस डे के प्रोग्राम में भी I think आपको एज सात विमेन जो चुनी गई थी पूरे देश में, इसके बारे में हमें बताइए। मैं चाहती हूँ कि ये आपकी तारीफ आप ही करें तो। <laughs>
And definitely it was Great memory मैं बोल सकती हूँ। 2020 just before Women's Day, maybe week before Women's Day, PMO office से मुझे एक कॉल आया। मुझे नहीं समझ में आया कि uh, मतलब मुझे क्यों रीच कर रहे हैं।
जी।
सो they said आप सेलेक्ट हुई है, सम विमेन are picked, जो जो जेन्युइन कॉजेस पे काम कर रहे हैं उनको प्रधानमंत्री के सोशल मीडिया हैंडल्स आपको दिया जाएगा, आप लिस्ट में हो, लेकिन ये सात लोग में आप है कि नहीं आपको विमेंस डे के सुबह पता चलेगा।
वाओ! ओह!
ये उन्होंने बताया।
<laughs>
सो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैं हूँ भी नहीं, at least I am in the list was a great thing.
Your work is getting recognized वो अपने आप में एक बहुत
Yeah, I was I was thinking like um, imagine प्रधानमंत्री का सोशल मीडिया हैंडल मैं ट्वीट करूँगी and it will be like Narendra Modi tweeted और the PM has tweeting और ऑन उनके इंस्टा हैंडल या उनके Facebook handle.
wow! <laughs>
So it was a great thing. So मुझे it was like giving an award. I mean it was like getting a fantastic recognition. फिर वो Women's day के सुबह कॉल आया, फिर बोले कि आप you are one of the seven women and uh, you know because pani is such an important cause and you're genuinely doing a lot of work on ground, तो uh, आपको प्राइम मिनिस्टर मोदी के हैंडल दिया जाएगा।
Fantastic. Wow! Absolutely.
आप जो भी देश को बताना चाहते हैं, जो भी मैसेज आप देना चाहते हैं, आप उसमें मतलब वो ट्वीट कर सकते हो या इंस्टा में या Facebook.
Amazing, amazing.
So it was actually very scary कि <laughs> मतलब ट्वीट तो हाँ, ट्वीट तो Insta and that we we keep tweeting, but that day was you know because बहुत मतलब रेस्पॉन्सिबिलिटी सडनली सीप्ड इन की इतना बड़ा रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि सबको मैं क्या संदेश दूँ, क्या what is what is it that I should speak, I should not miss something, I should tell something that benefits everybody.
<laughs> कि मैं ऐसा क्या लिखूं? True, true, true. Wow!
तो मतलब बहुत बड़ा एक responsibility, almost like <laughs> PM telling the nation what to do.
Absolutely. Fantastic, fantastic.
So I think that was a great memory and great, I mean जो इस जर्नी में बहुत सारे अवार्ड्स एक्ोलेड्स मिले हैं बहुत, even the state government has given number of awards, but you know the kind of recognition this sort of uh, motivates कि और एक बहुत बड़ा एक पुश मिला, and specially on Twitter and all that day like thousands of followers suddenly.
Absolutely. Ji.
मेरे अकाउंट में तो हार्डली <laughs> you know मतलब मैं इतना सोशल मीडिया में नहीं थी जब, but suddenly then I realize that day कि social media is a tool, is a tool कि अगर आप सच में कोई uh, मतलब रियल अवेयरनेस देना चाहते हो और जो एक्शन द्वारा अवेयरनेस, तो जो मैं जो भी एक्शन करती हूँ रोज एक ट्विटर में या सोशल मीडिया में, I use it very responsibly to bring awareness through action, because मैं भाषण नहीं देना चाहती हूँ, बट मैं कुछ भी एक्शन करूँ, हाँ, yeah, and I want to show that action thing.
Ji. Power of social media, absolutely. Fantastic. You want to walk the talk. Yeah, makes sense.
So I think it was a It was a fantastic thing.
Makes sense.
मुझे नहीं लगा कि मैं 60 करोड़ प्लस वुमेन में मैं कहाँ मतलब छोटा सा काम कर रही हूँ and it got recognized, so it was an amazing thing, amazing.
No, if the intention is genuine and if the cause is, uh, you know, something that resonates with what is the current situation, क्योंकि हम आज जो हम सस्टेनेबल लिविंग और, uh, रिन्यूएबल, नॉन रिन्यूएबल एनर्जी, अभी मोदी जी भी जाकर आए हैं in, uh, COP 28 in Dubai, basically to understand कि हम किस तरह से अपनी जो रिन्यूएबल सोर्सेज हैं उसे हम किस तरह रिस्पॉन्सिबली यूज़ करें, किस तरह से हम सस्टेनेबल बने, किस तरह से हम आत्मनिर्भर बने। ये I think हमारी गवर्नमेंट की एक सार्थक कोशिश रही है, जिसका I think अगर आप एक जेन्युइन काम कर रही हैं, उस चीज़, उस कॉज को अगर आप आगे लेके जाने की कोशिश कर रही हैं, इ-, बहुत मोटिवेटिंग लगता है, बहुत अच्छा लगता है। एंड I am sure आप आगे भी इसी तरह से और काम करती रहेंगी। But we'll come back to Bansilal Pet because काफ़ी चर्चित रहा है ये, काफ़ी न्यूज़ में, मीडिया में इस पे, अ, बात की गई है।
Mm-hmm.
तो रेस्टोरेशन तो येस, आप किस तरह से आपने चैलेंजेस फेस किए, एक तो ये हमें बताइए। गवर्नमेंट एजेंसीज के साथ काम करना आपके लिए कितना चैलेंजिंग रहा है, because एक नहीं, I think multiple agencies इसमें इन्वॉल्व रही हैं।
Yes.
दूसरा एक जो होता है कि हम चेंज से बहुत डरते हैं कि मतलब इतने सालों से हम वहाँ कूड़ा फेंक रहे हैं, भाई we are very happy with whatever you know is the current situation.
हाँ।
उस बैरियर को आपने कैसे ब्रेक किया? वहाँ के आसपास की जो इकोसिस्टम है उसको बदलने में, एटीट्यूड को चेंज करने में आपको कितनी मुश्किलात, अ, हुई, किस तरह की आपको स्ट्रगल से जूझना पड़ा, ये भी हमारे लिए एक, अ, सुनने में बहुत अच्छा टॉपिक रहेगा, इस पे बताइए हमें।
Thank you so much Poonam. And मैं बहुत, uh, मतलब I am, I am really happy because ये बंसीलालपेट इनॉग्रल के बाद ये it's we are we've just touched 1 year after inauguration.
Oh, fantastic.
So it is a fantastic thing to share about Bansilalpet today.
December 5th, right?
हाँ, yeah, December 5th was the inaugural.
Yes, okay.
आज मतलब it, we've just completed 1 year of that journey, uh, and we have done that entire work in less than a year, less than a year, and, uh, that also is a great achievement in, in, uh, you know, for us.
Fantastic. Oh.
Yes, uh, like I said, the whole enterprise, the idea of the social enterprise called Rainwater Project was simply that कि एक detailed project plan बनाओ. इसके पहले के जो हम wells किए उसका कुछ learnings हैं and NGO के साथ water conservation का काम कर रहे हैं, आज भी कर रहे हैं, इसका बहुत बहुत सारा learnings है कि how to work with the government, how to bring the government and make them part, है ना?
Mm-hmm. Yeah.
That was, that was a key, uh, thing I wanted to establish with this project, and we did that beautifully. And to initiate the project सबसे बड़ी चीज़ होती है.
Fantastic. Yeah.
To initiate, मतलब, um, uh, there are a lot of people who have helped us, and there's, uh, Gandipet Welfare Society who is the largest funder. सबका काफ़ी हाथ है ये project में. Everyone came together, but to initiate such a project, to dream about the vision कि कैसे बन जाए ये project.
True. <laughs>
So When I actually went uh, to meet the zonal commissioner to talk about uh, rainwater harvesting under flyovers.
हम्म।
Flyover का कितना पानी वेस्ट होता है उसका मैंने एक प्रेजेंटेशन दिया और हमारे जो दस वेल्स का हमने रेस्टोर किया उसके बारे में भी एक प्रेजेंटेशन दिया कि this can help urban flooding.
अच्छा।
So if there is any wells in your zone, which is in the Secunderabad zone, that's how I got the location.
okay.
Location मिलने के बाद uh, मतलब वो बोले कि we'll share the location. Two and half three weeks के बाद मुझे जब वो लोकेशन मिला, मैं मतलब ढूंढ रही थी वो वेल के आसपास मैं गई दो बार, बट वेल है मुझे नहीं पता था and nobody knows around.
अच्छा।
तो मुझे टाइम लगा टू फाइनलाइज कि ये वेल है।
टू फाइंड it itself, हाँ।
Then my uh, son-in-law was with me. He said, Auntie, can you see the pulley system? We could see a little bit through the fence.
Oh my God.
वो कचड़े कूड़े में बीच में एक हॉर्सेस या कुछ मोटिव्स दिख रहे थे।
अच्छा।
Then I said, okay, that's a pulley system. But कोई भी बुक में कहीं भी रिकॉर्डेड नहीं था कि ये वेल का विड्थ क्या है, डेप्थ क्या है, what is it. So it is like a piece of history that's a hidden gem which is not even recorded or documented anywhere. The, वो मुझे बहुत मतलब सैड लगा कि आपका हमारा हेरिटेज का मतलब हम फुटप्रिंट ढूंढ रहे थे, अगर उसको साफ भी करना है तो कितना विड्थ होगा, कितना कोई, कोई भी मतलब we didn't have information.
It's very sad, yeah.
But the first day when I went there, I saw the well. Next to that I saw open ground जिसमें मतलब कचरा कूड़ा and some abandoned vehicles were there. People were still using it in one way or the other. There was a Anganwadi by morning, but evening some little bit of, uh, you know, uh, drugs and lot of things we have seen, anti-social elements, ये हम देख देख रहे थे.
Antisocial elements.
But when the first day, it gave me lot of challenges से ज़्यादा मुझे opportunities दिख रहा था कि ये बहुत बड़ा public space बन सकता है.
Wow.
We can do a walkway, we can do an interesting structure. Why only well restoration? अगर हम जो भी, by then even in the North India I see lot of well restorations, but दो साल के बाद आप जाएंगे तो मतलब again back to the garbage.
Mm-hmm. It's back to the same state.
So ये नहीं होना चाहिए.
हाँ।
So my first day was the entire plan in my head, like, like any designer does ना, कोई आप flat एक ground दे दो तो पूरा उसका हाँ पूरा।
<laughs> आप विजुअलाइज कर लोगे पूरा उसका।
तो मुझे लगा कि ये टेम्पल है, उसका स्पिल ओवर्स है, देन टेंट हाउसेस है, पंप हाउसेस है, सबका स्पिल ओवर्स रोड में ही था पूरा things, and there were even chicken coops, there were you know all kinds of things.
<laughs> Oh.
And I I have actually have photographs.
Except I think rainwater, everything was there.
<laughs> So I have photographed children walking, uh, you know, trying to jump over sewage, flowing sewage and going to the school.
<laughs> Such a sad sight.
So, so, and also I saw three encroached, uh, houses on top of the pile of garbage. तो मुझे वो बहुत मतलब it hurts me even today कि ऐसा कैसा कोई रह सकता है।
Oh my God.
And people were throwing कचरा कूड़ा right next to them, they were in temporary home shacks वहाँ पे। मतलब किसी ने बोला होगा कि it's okay to take their place and they live there. So the plight of the homeless. फिर there was a huge government transformer on top of the well, एक मंदिर था on top of the you know periphery of the well.
Oh.
अभी well periphery is not exactly defined, उसको डिफाइन करना था। And I also saw uh, diverse communities, मतलब Hindus, Muslims, then there were few political party heads, because I was talking to a few people कि भाई ये क्या है, आपको मालूम है क्या?
Okay.
कोई बोला कि you know parking lot नहीं है, कुछ हो सकता है, maybe community hall is going to come here madam. So मतलब एक दो लोग बोले कि हाँ यहाँ पे एक बावड़ी थी, उसके बाद उसको अच्छा करने के लिए बहुत साल पहले हम लोगों ने मतलब लेटर दिया, किया, we have made some efforts, but उसके बाद कुछ नहीं हुआ। तो हम लोग then some people told यहाँ पे कोई मतलब while swimming they lost their life, somebody has suicided here, because वो एक गार्बेज पॉइंट बन चुका था, and then there's water, so you know, so people used it for wrong reasons, जहाँ पे uh, पूरे मार्केट का वायर्स uh, लेके उसको बर्न करना और कॉपर का चोरी करना, lot of things were happening over there.
फिर छोड़ दिया था। oh. Reason. True, true, true.
So बहुत सारे मुझे चैलेंजेस दिखाई दिए और खूब सारे अपॉर्चुनिटीज़ भी मुझे <laughs> दिखाया, because after ten years of working on ground I started looking at every challenge as an opportunity.
Opportunity.
And I think we women, you know, we have that thing to go beyond that last mile to, to make it happen, right? That, that thing is there with us because yeah, yeah.
Yeah. That never say die attitude कि अब we have decided तो करना तो करना ही है।
<laughs> हाँ, तो
तो बंसीलाल पेट के इस जो स्टेपवेल का आपने जो रेस्टोरेशन किया, आपने चैलेंजेस बताई, you know, लोगों की mindset, but at the end I feel कि लोगों का आपको सपोर्ट भी मिला जब उन्होंने देखा कि आप यहाँ पे कितनी शिद्दत से काम कर रहे हैं, कितना आप अपनी मेहनत आप और आपकी टीम ने इस कोई रेस्टोरेशन में डाला है। अ, जैसे आपने बताया कि एक साल अब हो गया बंसीलाल पेट का, आपकी सक्सेस स्टोरी के बारे में बताइए कि आज बंसीलाल पेट की what is the current situation?
बहुत इजी नहीं होता है, जैसे हम बात कर रहे हैं इतना इजी तो है नहीं। बहुत सारे टाइम मतलब घूमना पड़ता है, going to different offices, trying to get letters.
Definitely.
एक we had to sign an MOU. I still remember October twenty first twenty twenty one को मैंने एमओयू साइन किया ये बंसीलाल पेट के लिए, और वो MOU also was like, can I get a letter for the well, can I, you know, uh, make it happen.
Oh.
तो उसके बाद जो मेरा पूरा विजन था, it sort of I started unfolding it in different stages, जैसे in installments. I first figured out the funding for the step well and उसका जब कंजर्वेशन आर्किटेक्ट्स को अपॉइंट किया and we started documenting that thing, तो वो एक चल रहा था डीसिल्टिंग एंड वो।
Okay.
एंड उसके बाद काफ़ी सारे विमेन हमने यूज़ किया है प्रोजेक्ट में।
Okay. Really?
More than 70-75 women have worked in this project.
Wow.
Why? Because we don't know the structure and nobody should use force to break something.
Okay.
So हमने जब MOU लेने के बाद, उसके पहले तो government did use JCB and stuff, but it was too much of garbage.
Okay.
I mean, there's no way that you know only human labor could have taken, because on top. But the nice thing, Poonam, was the encroached homes, they got good 2-bedroom homes. People, I mean, the government helped.
Oh, wow.
That's why I feel we should work with the governments and politicians very in a positive way, क्योंकि बहुत सारा benefits भी है working with the government, right?
Fantastic. Fantastic.
Because everyone got sewage lines today, everyone got water lines, their streets are clean, CC roads way, and, uh, street lights आया. Basically all of them were aligned for this project, and मैंने पूरा advantage लिया इसका कि where do you get this kind of amazing support, you know?
Definitely.
And of course that support came after we initiated and we took it to a certain level. फिर government also started trusting that कि ये मतलब कुछ हो सकता है, कुछ बन सकता है।
Fair enough. Correct. Correct.
अभी टूरिस्ट प्लाजा क्यों बनाया गया? My thing was, we restored the well, we did good lighting, we did barricading, ये सब ठीक है, but how will the, the well should earn its own money and it should be sustainable.
True.
How, what do you do? How do you do this? So जब पुराना जो community hall था, I used to go up and see a beautiful view of the well. Then I thought this can be a, uh, you know, uh, uh, viewing gallery for the well when people come.
Okay. Oh.
So viewing gallery matlab, okay, this can become a tourist plaza, there's a place for amphitheater, there's a place for green gardens here.
Wow.
So community भी वो gardens आज वो लोग, uh, मतलब they can use it for yoga in the morning and they can use the garden in the evening. And they have a beautiful walkway around the stepwell. Many people do walking in the morning and evening.
Fantastic.
मतलब उनका lives, uh, the ambience of the place is elevated. There is clean air, clean water, cleaner environment.
Wow.
मतलब even, uh, you know, tourists or another, uh, foreigner who walks in there, they don't feel odd walking in there because it's maintained so clean. जो, जो few hundred homes जो उसमें garbage फेंकते थे, आज सब they give it to municipality.
Beautiful.
पूरा segregating भी होता है। जो हमारे funders हैं, Gandipet Welfare Society, they have put up a plastic bin over there.
Oh. Okay.
जो पूरे जो टूरिस्ट का प्लास्टिक्स, प्लास्टिक्स अलाउड नहीं है मॉन्यूमेंट में, तो आप प्लास्टिक्स डिस्कार्ड करके अंदर जाना, Right?
Fantastic.
And also community से दो दिन में एक बार the GWS, they send their people, they collect all the plastics and it is being recycled in their solid waste management centers. तो जो भी गार्बेज वहाँ पे जनरेट होता है, उसका रिसाइकलिंग, water में सर्कुलरिटी लाए, मतलब वो जो रोड्स, पेवमेंट्स, वॉकवेज बनाए उसमें से रूफ टॉप water होके around the well we made water channel, so water goes into that. And under the park we made 6 large rain water harvesting pits, और वो एक बोरवेल से भी जुड़ा हुआ है।
Okay. Fantastic.
And we are doing fantastic, uh, recharge which is indirectly supporting the well. Well में कभी भी पानी की वो कमी नहीं होगी।
Definitely.
और पूरा समर में 32 feet water was always there in the well, including summers.
Awesome.
And, and जब I remember the day when we went to the bottom of the well, we, uh, it was of course a lot of garbage and dirt and that, so we disinfected the well. But when I went down in the crane, I still remember, पूरे जैसे waterfall में जैसे इधर से थोड़ा पानी, उधर से थोड़ा पानी, the listening to that water was such a music in my life, like, you know, मतलब इससे ज़्यादा क्या काम कर सकते हैं।
Okay. Oh. Wow, nice.
That was such a beautiful.
I think this is very rewarding in itself. एक तो ये
And जो few hundred feet में पानी था इसके पहले, now 2 weeks back we measured, we keep measuring the monitoring the borewells, 12 feet में पानी है बहुत borewells में आजू बाजू। That means just with one round of rainfall capture has benefited 22 lakh liters of water capacity है वो well.
My God.
22 लाख मतलब एक बड़ा ऐसे बकेट ओपन हुआ है जो इतने सारे रेन water को उसमें कैप्चर कर सकता है।
Wow.
And we are doing indirect recharge of all the houses का पानी that goes on that road.
Fantastic.
तो हमने जो सर्कुलरिटी क्रिएट किया water के लिए, so the place has to generate its own money and it is sustaining, and the well and water and water security, मतलब I can promise that for 100 years there will always be water in Bansilalpet.
Touch wood.
This is a promise. <laughs>
So इसका एक फ़ायदा ये भी है कि जो आसपास की कम्युनिटी है, जैसे आप बता रहे थे कि जो आसपास के घर हैं, उन्हें भी एक मोटिवेशन मिलता है कि जब हमें क्लीन एयर मिल रहा है, जब हमें क्लीन water मिल रहा है, जब हमें इतनी सुविधाएँ मिल रही हैं, तो it is in our interest कि हम इस मॉन्यूमेंट को प्रोटेक्ट करके रखें। तो आपने जो एक इंसान ने यह काम शुरू किया था, अब 100 घर मिलके ये काम कर रहे हैं।
Absolutely.
So you can sort of fade away and focus on other you know important projects as well.
Absolutely true, because जब हमने काम भी किया, जैसे मैं बोल रही थी, बच्चे स्कूल जाना and people had to go to offices, बहुत मतलब उनको भी बहुत मुश्किल था, but we had to do this project. We had to imagine 2000 tons of garbage, मतलब सिटी तो जनरेट करता है 6400 टन्स में भी इन अ डे, उसमें 1/3 का गार्बेज वो वेल में था जो हम लोग निकाल के बाहर फेंकना।
My God.
GHMC did a fantastic job of carting out this garbage, but कितना मुश्किल जो रह रहे हैं लोग, it was very difficult. मतलब कितने one whole mandapam we recreated, so getting the stone, stone cutting, so बहुत हम लोग को काफ़ी सारे बार हमारे काम रोका गया है <laughs> and even to define the well and all that. But today Um, it is a treasure for them because their property values have gone up.
Yeah.
Sare government is allowed to keep like small shops in their basement, uh, ground floor areas.
Wow.
So people are earning out of the monument, जो few hundred, sometimes uh, thousand, two thousand people come every week, and there is a 50 rupee ticket.
Earning, yeah. Okay.
Initially there was a debate कि भाई ticket किस लिए, and but the thing is the museum was created so that you see the uh, old before and after pictures, you engage with the well.
<laughs> Yeah.
हम घर मतलब जब वहाँ से निकले तो हमारे माइंड में ये होना कि we need to protect our water bodies, ये कैसे करें, हमने वो अवेयरनेस दिया है। Within it is like a museum, we have a model, we have a scaled model, we have before after pictures.
Amazing.
So we thought this museum will generate awareness because you need to engage people with water. It's not only restoring but also engaging. And the NGO who is funded us, they are doing a great job of maintaining, but they don't have to put money in it today because it generates its own money. The place generates. Imagine जो कचरे कूड़े में पड़ा हुआ था, आज पेरिस फैशन वीक में जो लोग आ, उनका फैशन डिस्प्ले करते हैं, वो फोटोग्राफर्स आके उनके मॉडल्स के साथ यहाँ पे Photograph लिए।
Really?
Miss Universe has come and take photographs here. For me, I know what was there.
Wow.
मतलब इस even photo shoots like a jewellery photo shoots, fashion photo shoots, ऐसे wedding shoots and that's because बहुत कम्युनिटी रहते हैं, वे वेरी कॉन्शियस कि क्या which uh, event should we give, which photographs we should allow photographers.
Wow.
So it is generating a fantastic income. But this has become an example for the country कि what is in garbage, if we थोड़ा मतलब हम लोग hard work करें और government joining hands, we can create such fantastic, मतलब एक वन फोर्थ स्क्वायर किलोमीटर का जो डेवलपमेंट हुआ है और बंसीलाल पेट दुबई तक, मतलब international community, this 2023 we won the Sustainable Initiative uh, Award of the Year in Dubai in the Big Five Impact Awards.
Wow.
और हमारे जो competitors थे, they were from China, they were from other countries, and Bansilal Peth won the Sustainable Initiative of the year.
Amazing.
मतलब international communities में भी ये applaud हुआ है कि the kind of work that has happened.
Amazing. इतना recognition मिल रहा है।
So I think India looks up to this project today, and we are working today with uh, Rashtrapati Nilayam.
Superb.
We were so happy to receive a call, Rashtrapati Bhavan uh, and Rashtrapati Nilayam. We are working in restoring uh, three stepwells at Nilayam today. And also Rashtrapati Nilayam में 75 acres का जो rain water harvesting uh, measures we have taken. So even Nilayam will not need to buy any more tankers.
hmm
They have so imagine the first citizen of the country, president, will be inaugurating that project and also talking about restoring traditional uh, systems and rainwater harvesting.
Awesome. Amazing.
I think इससे बड़ा कोई awareness हो ही नहीं सकता.
हो ही नहीं सकता। एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली। एंड इस लेवल पे रिकॉग्निशन मिल रहा है कि आप गवर्नमेंट, कम्युनिटी सबको एकजुट करके उनके ही बेनिफिट के लिए जब ऐसे प्रोजेक्ट पे आप काम कर रहे हैं, इस स्तर पर आपको जो रिकॉग्निशन मिल रहा है, I think it is commendable. It we are very privileged कि we have this water warrior with us in our studio who is very passionate about the cause.
This This year actually um, uh, the Jal Ministry also awarded uh, the Swachh Sujal Shakti Samman Award this year to me.
Wow.
So I think these recognitions go far ahead in terms of motivating people like me to take up such causes, because मैं जो कर रही हूँ कोई भी कर सकता है.
True. True.
I'm an individual. I started with a sustainable home and today uh, look at the work that I'm doing. I think if everyone gets motivated, not बड़ा cause, मतलब you don't have to work for the city, just work for your own home, your own offices.
True. Very true.
If you make them sustainable, you are making a peace happen in the city.
Very true.
मतलब आप सब, if 1.4 crore people in Hyderabad think differently for water, just imagine the change.
Fantastic. I think that's a superb message जो आज अ, कल्पना जी ने हमें दिया है उनकी इस मूवमेंट के प्रति जो उन्होंने काम किया है। ये शुरुआत हुई थी एक बहुत छोटे से प्रश्न से कि मैं किस तरह का पानी पी रही हूँ, मुझे मेरे घर पे टैंकर नहीं चाहिए, मुझे चाहिए ऐसा पानी जो साफ, सुरक्षित और स्वच्छ हो, जो मैं अपने परिवार को बिना सोचे समझे, बिना ये जाने कि उसमें कितने कीटाणु हैं या कितना उसमें पोल्यूटेंट्स हैं, अपने परिवार को दे सकूँ। शुरुआत हुई थी एक छोटे से प्रश्न से जो आज ना कि तेलंगाना में, ना कि भारत में, बट इंटरनेशनली एक ऐसा मूवमेंट बन चुका है जिससे हम अ, भारत की जो छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स हैं जैसे urban, uh, urban flooding, ground water recharge, इन्हें हम एड्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं। कम्युनिटीज़ को हम इतना एम्पावर कर चुके हैं कि वो आसपास की जो स्वच्छ भारत अभियान की जो मूवमेंट है उसे भी वो आगे लेकर जाएं, अपने खुद के जीने का स्तर बढ़ाकर एक अच्छी, साफ, सुरक्षित ज़िंदगी के प्रति कदम बढ़ाएं। इसमें कल्पना जी का एक बहुत बड़ा योगदान रहा है और दूरदर्शन के आज स्टूडियो के थ्रू जो आज हमसे वो जुड़े हैं उसके लिए हम उनके बहुत शुक्रगुजार हैं कि आज वो हमारे साथ, अ, दूरदर्शन यादगिरी के स्टूडियो में आप हमारे साथ जुड़ी, हमें इतना खूबसूरत सा मैसेज दिया अबाउट water कंजर्वेशन, अबाउट कि हम एक छोटी सी कोशिश के थ्रू रेन water हार्वेस्टिंग हमारे घरों में भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं।
ना कि वो घर जो अब बनने वाले हैं, बल्कि जो एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर्स हैं उनमें भी हम ये कर सकते हैं। आप अपनी एनजीओ के द्वारा अपने रेन water प्रोजेक्ट की आपने जो कंपनी स्टार्ट की है उसमें आप एक एंड टू एंड सोल्यूशन भी प्रोवाइड करती हैं लोगों को। तो ये आपने जो पूरा इकोसिस्टम क्रिएट किया है ये बहुत काबिल तारीफ़ है। And we are very proud, we are very happy कि आज आप हमारे साथ जुड़ी और इस टॉपिक पे आपने हमें और हमारी ऑडियंस को इतना जागरूक कराया। Thank you so much Kalpana ji, thank you so much for being a part of it.
Thank you. Thank you, Poonam, and uh, thank you so much uh, for Doordarshan Yadagiri to give me this uh, opportunity, because हम लोग बस uh, we can reach maybe few lakh people, but if you guys uh, take this uh, to the media, I'm, I'm sure it will, uh, इसका जो reach है वो अलग ही है.
Yeah definitely.
And I think this is an important message to go to the people कि आप आज इंडिया के लिए चाहिए डूअर्स, एक्शन क्रिएट करना है, खाली बातें करने वाले thinkers and you know talkers बहुत सारे हैं, लेकिन हम लोग को बनना है डूअर्स।
Definitely. Yes. जी जी। सो एक्शन लीजिए, डूअर बनिए, जैसे कि कल्पना जी ने अभी हमें बताया। इस मूवमेंट को पानी के प्रति जो जिसे हम बहुत ग्रांटेड लेते हैं कि हमने नल खोला और पानी आ गया, जिस पानी को हम इतना ग्रांटेड लेते हैं, आगे की जनरेशन के लिए, अपने बच्चों के लिए हम क्या छोड़ के जाना चाहते हैं, किस तरह का हम उन्हें जीवन देना चाहते हैं, किस तरह का हम आ, उन्हें माहौल देकर जाना चाहते हैं, इस पे सोचिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि दूरदर्शन यादगिरी के Chameli प्रोग्राम में आज आप हमारे साथ जुड़े। आशा करते हैं कि आपका आपको ये कार्यक्रम आज पसंद आया। विदा लेते हैं, अगले प्रोग्राम में मिलेंगे, तब तक धन्यवाद।